नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुभा मिश्रा तो पाकिस्तान और वेस्टेंटीज की बीच 13 दिसंबर से एक शांदार सीरीज की शुरुआत होने जा रही है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान और वेस्टेंटीज की बीच खेले जाने वाले T20 और वंडे सीरीज की लाइव स्ट्रीमिंग के बारे में complete information देने वाला हूँ लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबस इतनी से request है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe करके notification bell on करते हैं ताकि आपको cricket से related ऐसी interesting videos और updates लगातार मिलती रहे दोस्तो इस समय West Indies की टीम पाकिस्तान के दोरे पर है जहाँ पर इस दोरे पर इन दोनों टीमों की बीच 3 T20 और 3 Monday मैचों की सीरीज खेली जाएगी जहाँ पर सबसे पहले T20 सीरीज खेले जाने वाली है जिसकी शुरुआत 13 December से होगी और इस सीरीज के schedule, date, timing इसके अलावा दोनों टीमों के squads के उपर मैंने already एक dedicated वीडियो बना दी है जिसका link मैंने इस वीडियो के description box में provide कर दिया है तो आप वहाँ से जाकर वो वीडियो भी check out कर सकते हो अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस T20 और One Day सीरीज की live streaming details के बारे में तो अगर हम सबसे पहले इंडिया की बात कर लें तो इंडिया में इस सीरीज का live broadcasting rights Sony Pictures Sports Network के पास है जहाँ पर दोस्तों आप TV में इस सीरीज का live telecast Sony 6 channel और Sony 6 HD channel की मदद से देख सकते हो वहीं अगर mobile application की बात की जाए तो आप Sony live application की मदद से भी इस सीरीज का live telecast इंडिया में देख पाओगे अब बात कर लेते हैं other countries की तो पाकिस्तान में इस सीरीज का live telecast PTV Sports Channel पर किया जाएगा इसके लावा अगर mobile application की बात की जाए तो पाकिस्तान की viewers इस सीरीज का live telecast दराज TV application की मदद से भी देख सकते हैं वहीं अब बात कर लेते हैं South Asia की बाकी countries की जिसमें शामिल है Bangladesh, Sri Lanka, Afghanistan, Nepal, Bhutan और Maldives तो इन सभी countries में इस सीरीज का live telecast Sony Pictures Sports Network के चैनल ही करने वाला है अब बात कर लेते हैं New Zealand की तो वहाँ पे इस सीरीज का live telecast Sky Sports NZ TV चैनल पर किया जाएगा इसके लावा UK में इस सीरीज का live telecast Sky Sports Cricket चैनल करने वाला है वहीं बात कर लें मीना कंट्रीज की तो वहाँ पे इस सीरीज का live telecast Atticelect TV अप पर किया जाएगा इसके लावा दोस्तों Australia में और New Land Europe में सीरीज का live telecast ICC TV अप्लिकेशन की मदद से देखा जा सकता है वहीं बात करें Caribbean countries की तो वहाँ पे सीरीज का live telecast Flow Sports चैनल पर किया जाएगा इसके लावा South Africa में T20 और One Day सीरीज के सभी matches का live telecast Super Sports Cricket चैनल करने वाला है वहीं अगर North America की बात करें तो वहाँ पे इस T20 और One Day सीरीज का live telecast Willow TV चैनल पर किया जाएगा अब दोस्तों बात कर लेते हैं उस free application के बारे में जिसकी मदद से आप इस T20 और One Day सीरीज के सभी matches का live telecast अपने mobile phone में बिल्कुल free में live enjoy कर पाऊगे तो दोस्तों इस application का नाम है Jio TV application आपको play store से Jio TV app को install करना है और app को install करने के बाद आपको उसमें sports section में चले जाना है जैसे आप sports section में जाओगे बहाँ पे आपको Sony 6 और Sony 6 HD sports channel मिल जाएगा जिस पर इस सीरीज का live telecast किया जाएगा तो आप बिल्कुल free में इस सीरीज के सभी matches का live telecast उतने mobile phone में live enjoy कर सकते हो So friends ये रही पाकिस्तान और West Indies की बीच होने वाली T20 और One Day सीरीज की live streaming से जुड़ी complete information I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो उसे like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और आप हमें नीचे comment box में ये ज़रूर बताएं कि आपके हिसाब से कौन सी team T20 और One Day सीरीज जीतने वाली है इसके लावा cricket matches की fantasy playing 11 वहीं पर cricket से जुड़ी हर छोटी बड़ी news से सबसे पहले updated रहने के लिए आप हमें telegram channel पर ज़रूर जोइन कर ले link आपको description box में मिल जाएगा so friends मिलते हैं आप से किसी नई और interesting video में till then take care, stay safe and goodbye